हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे a letter to god का एक रिवीजन वीडियो लेसन। इस लेसन में आप जान पाएंगे कुछ important points जो कि आपको बोर्ड एग्जाम्स में डेफिनेटली बहुत हेल्प करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, क्योंकि इससे आपको लेटेस्ट अपडेट्स जो होंगे वीडियो के और रिवीजन लेसन्स के वो मिलते रहेंगे। So please Subscribe my channel. और अगर आपको इस चैप्टर का डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो मैं उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, आप वहां से उसको देख सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं अब इसके important points को। मेन पॉइंट्स को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि हमारी जो स्टोरी का मेन कैरेक्टर है वो कौन है। Lencho was a poor farmer and totally depended on the harvest to survive and fulfill his basic needs. Lencho एक गरीब किसान है जो कि पूरी तरह से डिपेंडेंट है अपनी फसल पर, अपनी आजीविका के लिए, यानी अपना जीवन यापन करने के लिए वो पूरी तरह से अपनी फसल पर डिपेंडेंट है। Once his harvest was destroyed by heavy rainfall and hailstones. एक बार उसकी फसल हैवी रेनफॉल और जो ओला, अ, ओले गिरते हैं उनसे खराब हो जाती है। He believed that God will help him definitely. और लेंचो जो है उसका एक स्ट्रॉन्ग बिलीफ होता है god में, और इसीलिए वो ये सोचता है कि god उसकी मदद जरूर करेंगे। आइए अब इसको पॉइंट्स में हम डिस्कस करते हैं। He looked in the sky and it did rain in the last. बहुत दिनों से लेंचो इंतजार कर रहा होता है, जैसा कि हमने चैप्टर में पढ़ा था कि उसको इंतजार होता है एक अच्छी बारिश का। क्यों? क्योंकि उसकी अच्छी बारिश ही उसकी जो हार्वेस्ट होती है, फसल होती है, उसको और ज़्यादा अच्छा बना देगी। और जब वो देख रहा होता है, इंतजार करता होता है, तो एट लास्ट क्या होता है, एट लास्ट बारिश हो जाती है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन बनेगा कि जो उसकी हार्वेस्ट होती है फाइनली वहाँ पर जो है बारिश होती है या नहीं होती है, या फिर बारिश होने से उसकी हार्वेस्ट पर क्या असर पड़ेगा। The drops of rain was like coins for him. जो बारिश की बूंदें थीं वो लेंचो को एकदम कॉइन की तरह लग रही थी। और यहाँ पर कॉइन से कंपेयर इसलिए किया है क्योंकि उसको पता थी कि अगर बारिश होगी तभी मेरी हार्वेस्ट, मेरी फसल अच्छी होगी, और जब मेरी फसल अच्छी होगी तभी मैं इनसे रुपए कमा सकता हूँ। तो उसको जो बारिश हो रही थी वो बारिश ना लग करके ऐसा लग रहा था कि कॉइन्स जो है गिर रहे हैं। But his happiness was no longer because very large hail stones began to fall after the rain. पहले तो जब बारिश शुरू हुई वो बहुत ही खुश हुआ, लेकिन क्या हुआ जब हैवी रेनफॉल हुआ उसके बाद धीरे-धीरे हेल स्टोन्स गिरने लग गए, जिन्होंने उसकी जो खुशी थी, बारिश की जो खुशी थी उसको, उसको कम कर दिया। Hail stones destroyed his all crops and the only hope was God. जो, अ, लेंचो था उसके लिए सारी फसल तो बर्बाद हो गई थी, अब उसके पास होप क्या थी, यानी आशा क्या थी, तो उसके पास केवल ये आशा थी कि भगवान उसकी मदद करेंगे। आखिरी जो उसकी होप थी वो थे god.
So he wrote a letter to God on Sunday. He wrote in the letter. आगे हम इसमें बता रहे हैं कि इस letter में उसने क्या लिखा। तो यहाँ पर जो उसका स्ट्रॉन्ग बिलीफ है उसने उसको कैसे मतलब शो किया, कैसे चैप्टर में बताया गया है। तो आप इस पॉइंट को बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा और समझिएगा, याद रखिएगा कि उसने भगवान को एक letter लिखा ऑन संडे। कब लिखा? संडे के दिन। और उसने letter में क्या लिखा, आगे पढ़ते हैं। I needed hundred pesos to sow his field and to live until the new crop came. और लेंचो ने अपने letter में लिखा कि उसको हंड्रेड पेसोस चाहिए टू सो यानी बोने के लिए उसकी फील्ड को, उसके खेतों में उसको जो बीज चाहिए उसके लिए उसको पैसे चाहिए, और उसको जो पैसे चाहिए वो कितने चाहिए, सौ पेसोस, हंड्रेड पेसोस चाहिए, जो कि उसने उस letter में लिखा। And to live until the new crop came, और ये पैसे उसको इसलिए भी चाहिए क्योंकि जब तक उसकी जो नई फसल है वो तैयार नहीं हो जाती तब तक उसको अपने जीवन यापन के लिए इतने रुपए चाहिए। The postman got the letter and laughed heartily and took it to the postmaster. यहाँ पर आप इस पॉइंट को स्पेशली स्टार लगा लीजिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सबसे पहले उसका letter मिला पोस्टमैन को और जिसके बाद वो मतलब बहुत ज़्यादा हंसा, मतलब जैसे होता है ना कभी ठहाका लगा करके हंसना, इस तरह से, तो उस तरह से हंसा और उसके बाद उसने वो पोस्ट, उसने वो letter दिया पोस्ट मास्टर को। Post master read the letter and decided to help him and to have faith in God. Post master ने जब उस letter को पढ़ा तो उसके बाद उन्होंने ये डिसाइड किया कि मैं लेंचो की हेल्प करूँगा, और ये जो हेल्प थी ये उन्होंने इसलिए करने की सोची क्योंकि वो लेंचो का जो god में विश्वास था उसको तोड़ना नहीं चाहते थे। ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। The postmaster contributed a part of salary and said to the employees to contribute to help Lencho. जो पोस्ट मास्टर था जिन्होंने ये सोचा कि वो लेंचो की मदद करेंगे, उन्होंने एक पार्ट जो होता है, एक थोड़ा सा जो उनकी सैलरी का पार्ट होता है उसको मतलब उसके लिए दिया, लेंचो के लिए दिया, और साथ ही साथ जो उनके ऑफिस में एम्प्लॉयज़ थे उनसे भी कहा लेंचो के लिए डोनेट करने को। आपका अगर क्वेश्चन आता है कि क्या जो भी उसको लेंचो को पैसे दिए गए, जो भी रुपए दिए गए वो पोस्ट मास्टर ने दिए, तो इसका आंसर आप ध्यान से सॉल्व करिएगा क्योंकि यहाँ पर केवल पोस्ट मास्टर ने नहीं दिए हैं, जो भी ऑफिस एम्प्लॉयज़ थे उन्होंने भी इसको कंट्रीब्यूट किया। Lencho received a letter with the signature of God, but Lencho was angry after getting the letter because he received only 70 pesos. यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा जिसमें आपसे ये पूछा जाएगा कि लेंचो को जब रुपए मिले तो वो एंग्री क्यों हो गया, वो गुस्सा क्यों हो गया, क्यों लेंचो को गुस्सा आया। अब जानते हैं कि लेंचो को गुस्सा क्यों आया। तो लेंचो को गुस्सा इसलिए आया क्योंकि उसने god से रिक्वेस्ट की थी हंड्रेड पेसोस के लिए, लेकिन उसको मिले कितने थे, सेवेंटी पेसोस, इसीलिए वो गुस्सा हो गया था।
Then he again wrote a letter to God and wrote that I have got only 70 pesos. और गुस्सा होने के बाद लेंचो ने क्या किया, लेंचो ने फिर से, लेंचो ने दो letter लिखे हैं, ध्यान दीजिएगा कि लेंचो ने दो letter लिखे और उसने फिर से एक letter जो लिखा, सेकेंड letter, उसमें क्या लिखा, and wrote that I have got only 70 pesos, send me the rest 30 pesos. उसने god को लिखा कि मुझे केवल 70 पेसोस मिले हैं, बाकी के 30 पेसोस भेज दीजिए। और आगे लेंचो ने क्या लिखा, and please don't send these pesos through post office. और लेंचो ने god को ये रिक्वेस्ट भी की कि अगली बार जब भी वो रुपए भेजें तो वो पोस्ट ऑफिस के माध्यम से ना भेजें। और उसका रीज़न क्या था, because post office employees are the bunch of crooks. और जो लेंचो था उसके मन में ये फीलिंग थी, उसको कम्प्लीटली ये लग रहा था कि ये जो पैसे हैं वो god ने भेजे हैं, और उसको ये लग रहा था कि god ने 100 पेसोस ही भेजे होंगे, लेकिन ये जो 30 पेसोस हैं ये किसने निकाल लिए हैं, ये पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज़ ने निकाल लिए हैं। और वो god को रिक्वेस्ट कर रहा है कि वो नेक्स्ट टाइम पोस्ट ऑफिस के माध्यम से उसको रुपए ना भेजें। और इसका रीज़न वो ये बता रहा है कि यहाँ के जो एम्प्लॉयज़ हैं वो बंच ऑफ क्रुक्स हैं, यानी ठग हैं। एट लास्ट हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट को मार्क जरूर करेंगे, जिसमें हम ये जानेंगे कि लेंचो को सरप्राइज़ हुआ जब उसे god से हेल्प मिली, जब god का letter आया तो लेंचो ने सरप्राइज़ किया या क्या मतलब जो है इन, उसकी फीलिंग थी। तो यहाँ पर Lencho did not surprise by getting letter from God because he was having great faith in God. उसको बिल्कुल भी सरप्राइजिंग नहीं लगा कि god की तरफ से उसको रिप्लाई आया है। क्यों नहीं सरप्राइज हुआ? क्योंकि उसको बहुत ही ज़्यादा बिलीव था god में, और वो ये सोचता था कि नहीं, मैं अगर भगवान को मानता हूँ तो भगवान मेरी सुनेंगे ही, तो इसलिए उसको भगवान से मिले letter को देख करके कोई भी सरप्राइज नहीं फील हुआ। तो आई होप कि ये important points आपके बोर्ड एग्जाम्स में ज़रूर काम आएंगे। Click on the like button if you really like the video. Thank you so much.